सो SCIENCE MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इसका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट यहाँ पर हो चुका है। ऑल इंडिया के Nursing वालों के लिए AIIMS की वैकेंसी निकल चुकी है। अब चलिए यहाँ पर देख लेते हैं कि कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, सैलरी कितना रहने वाला है, जॉब का लोकेशन क्या रहने वाला है, फॉर्म किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है। तो यहाँ पर जूनियर स्टाफ नर्स की वैकेंसी रहने वाली है आपके AIIMS रायपुर चंडीगढ़ की तरफ से, ठीक है। और यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास Nursing की डिग्री होना चाहिए। और यहाँ पर आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो INC Indian Nursing Council का होना चाहिए। तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। और इसमें क्या वर्क रहेगा वो आप यहाँ पर देख सकते हो। पोर्टल एंट्री का काम रहेगा, इसमें रिकॉर्ड और रिपोर्ट का, सैंपल कलेक्शन का और पेशेंट की केयर करना, ये बेसिक काम आपका रहने वाला है। और ये इसकी कुछ टर्म एंड कंडीशंस है। और फॉर्म किस प्रकार से भरना है चलो वो देख लो आप। ये वाला फॉर्म आपको भरना होगा, ये एप्लीकेशन फॉर्म। और यहाँ पर आपको पासपोर्ट साइज का फोटो लगाना है, क्लियर। और इसमें आपकी डिटेल भरनी है, स्टेट क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, पिन क्या है, कॉन्टैक्ट नंबर क्या है, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपने कौन से ईयर में पास किया था, आपका कॉलेज, कितने नंबर आपने हासिल किए, आपका जेंडर क्या है, ये बेसिक डिटेल भर के इसके साथ आपको डॉक्यूमेंट्स अटैच कर देने हैं। आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स है, जैसे कि 10वीं का मार्कशीट हो गया, 12वीं का मार्कशीट हो गया, Nursing का डिग्री हो गया, ठीक है, और रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट हो गया, ये पूरा आपको अटैच कर देना है। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर अटैच करके फिर ये कहाँ पर सेंड करना है, तो ये जो एड्रेस आप देख रहे हो, ये ईमेल, ये देखिए, ये ईमेल एड्रेस पे आपको सेंड करना है। और इसकी डेट बहुत ही लिमिटेड है। ये देखिए, ये ईमेल देख रहे हो ना, AIIMS रायपुर का, तो ये AIIMS रायपुर की जो ईमेल है ना, यहाँ पर आपको सेंड कर देना है पूरा फॉर्मेट। सो एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर 24 से 35 रखा गया है। और सिलेक्शन का प्रोसीजर आपका वही इंटरव्यू के बेसिस पे रहने वाला है, यानी कि ये सीधी भर्ती है, इंटरव्यू के बेस पर आपका सिलेक्शन होगा। पे स्केल की बात करें 31,500 आपका रहेगा। अब बात करें कि अप्लाई कैसे करें, तो मैंने आपको बता दिया कि फॉर्म भर के डॉक्यूमेंट्स अटैच करके आपको ईमेल कर देना है। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर इंटरव्यू कब होगा और कहाँ होगा, तो ये एड्रेस है इंटरव्यू का, ये वाला, यहाँ पर होगा आपका इंटरव्यू। और फिर बोलेंगे आपके इंटरव्यू का डेट क्या है, तो वह है आपका 21 नवंबर 2023, ठीक है। और फॉर्म का जो लास्ट डेट है वो 28 अक्टूबर रहने वाला है। तभी तो मैं आपसे बोलता हूँ कि सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रखा करो, ताकि जितनी भी इमरजेंसी वैकेंसी है वो इमीडिएटली आपको मिल जाए। फिर यहाँ पर आप सोच रहे होंगे सर क्या सभी को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा? तो देखिए ऐसा नहीं है, यहाँ पर इंटरव्यू के लिए एक लिस्ट पहले जारी की जाएगी, है ना। तो ये देखिए the list candidate eligible candidate की जो लिस्ट है ना वो 4 नवंबर को जारी कर दी जाएगी। 4 नवंबर को पता लग जाएगा कि कौन-कौन इंटरव्यू के लिए जाएगा, ठीक है ना। और फिर नाम आ गया लिस्ट में तो 21 नवंबर को फिर आपको जाना होगा, 10 बजे का टाइम है। और एड्रेस मैंने आपको बताया रखा है ये वाला, तो ये आपका डेट है इंटरव्यू का और ये एड्रेस है आपका इंटरव्यू का, और ये है एलिजिबल जो स्टूडेंट रहेंगे कि किस किस को जाना है इंटरव्यू के लिए, तो ये रहने वाला है। फिर भी कोई डाउट रह गया हो ना तो आप बता देना। और वैसे टेलीग्राम फॉलो कर रखा होगा ना तो ये pdf तो सारा का सारा आपको वहाँ पर मिल जाएगा और pdf में आराम से आप पढ़ सकते हो। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।